क्राफटोलिक 1.0 आज का यह डियाएवाइडिया मैंने बालकने डेकोरेशन के लिए ट्रेडी किया है मैं जब मॉर्निंग वॉक के लिए गई थी तो मुझे रूड साइड यह लगडी की स्टिक मिल गई तो मैंने सोचा कि अभी इसे का यूज करके हम आज का मेरे पास यह cardboard sheet था उसके उपर ही मैंने चोटे दो पिक्चर्स ड्रॉ कर लिये मैंने दो पंचिके पिक्चर्स ड्रॉ कर लिये और उसको गट कर लिया पहले उस cardboard को हमें जे सो या फिर वाइट पैंट करके लेना है cardboard piece के उपर हम directly जब paint करने जाते हैं तब कभी-कभी वो color अच्छे तरह से उठके नहीं आता है इसलिए पहले हमें white paint ही use करना चाहिए इसके बाद मैंने जो मुझे color use करने थे वो सारे color ले लिए और जैसे मुझे मेरे दिमाग में था कि मुझे ये paint करना है उस तरह से मैंने paint करना शुरू कर दिया आपको चाहिए तो आप किसी भी color में इसको paint कर सकते हैं इसको paint करने के लिए आप acrylic color use कर सकते हो chalk paint use कर सकते हो कोई भी colors आप use कर सकते हो इसके बाद मैंने सारे colors इसके उपर paint करने के बाद मुझे कुछ black color से इसके उपर drawing करनी थी तो मैंने पहले marker paint लिया था बट मैंने जो color गिला था तब मैंने वो use किया तो मेरा marker paint खराब हो गया उसके बाद मैंने जो दूसरा पंची था उसके उपर फिर brush paint से ही करना शुरू कर दिया तो black brush से ही मैंने थोड़ा थोड़ा design निकालना शुरू कर दिया marker से थोड़ा पतला design आता है तो वही अच्छा रहता है लेकिन आप ये color जब गीले रहते हैं तब मत use करना पूरा सुकने के बाद ही marker paint इसके उपर use कर लेना अभी finally मेरा जो motive था वो अभी हम शुरू करेंगे मेरे पास जो stick थी तो वो stick मैंने पहले color करके ले ली उसके उपर मैंने brown color use किया है अभी इसको decorate करने के लिए हम paper के पत्ते बनाएंगे तो मैंने leaves का शेम कट करके ले लिया और दो color में green color के दो color में मैंने leaves कट कर लिये अभी हमें rope की मदद से ये जो पंची ready हो गया है इनको हमें tie करना है तो मैंने two tape की मदद से या फिर masking tape की मदद से इनको stick कर सकते हो या directly glue भी apply कर सकते हो अभी मैंने stick के उपर लगणी के stick के उपर ये leaves लगाना शुरू कर दिया पहले मैंने पंचीयों का जो rope था वो पहले tie कर लिया और उसके according मैंने leaves stick करना शुरू कर दिया अभी हमारा ये rope ready हो गया उसको बानने के लिए मैंने उपर से और एक rope लगा दिया ताकि वो अच्छे तरह से हमें hang करने को आज है अभी हमारा ये DIY एडिया ready हो गया है आपको ये हमारा आज का आईडिया कैसे लगा ये मुझे comment box में जरूर बताना ये एकदमी simple और easy DIY एडिया है इससे हम हमारी बालकनी को और अच्छे तरह से decorate कर जकते हैं तैंक यू फॉर वाचिंग प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब आवर चैनल प्रेस बेल बटन फॉर नोटिफिकेशन स्टे तून फॉर नेक्स वीडियोज